आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Our question is simplify combining like terms. Okay, हमें ये जो एक्सप्रेशन दिया गया है इसे सिंप्लीफाई करना है। कैसे? तो लाइक टर्म्स को कंबाइन करके, ठीक है। लाइक टर्म्स वो टर्म्स होते हैं जिनका जो वेरिएबल है, वेरिएबल पार्ट वो सेम हो, ठीक है, सेम हो, और अगर उसमें पावर लिखा है तो पावर भी होना चाहिए। ओके, तो उस टर्म को हम लाइक टर्म कहते हैं। जैसे कि यहाँ पर 21b लिखा है, यहाँ पर हमारा वेरिएबल, अगर मैं यहाँ पे एक्सप्रेशन लिख देता हूँ पहले, 21b minus thirty two plus seven b minus twenty b. Okay, अगर हम इसमें ऑब्जर्व करें तो वेरिएबल पार्ट हमारा कौन सा, ये है वेरिएबल पार्ट, ये भी है वेरिएबल वाला, ये भी, इसमें भी वेरिएबल है, ठीक है। और उसमें जो वेरिएबल है इसमें भी बी है, इसमें भी बी है और इसमें भी बी है। ओके, तो सबका वेरिएबल पार्ट सेम है, तो मतलब कह सकते हैं हम कि ये तीनों लाइक टर्म्स है। ओके, और अगर वेरिएबल पार्ट सेम हो, ठीक है, तो हम नॉर्मली जो जिस जिसके साथ वेरिएबल होता है सेम, ठीक है, उसका जो कोफिशिएंट होता है, मतलब कि अगर हमारे पास थ्री एक्स है, ठीक है, तो इसमें x जो है वो वेरिएबल होता है, वेरिएबल, ओके, और जो थ्री होता है इसको हम कोएफिशिएंट कहते हैं, कोएफिशिएंट, कोएफिशिएंट, ओके। तो जो कोएफिशिएंट है उसके साथ हम एडिशन मल्टीप्लिकेशन सिंपली करते हैं। ओके, तो इसको मैं लिख देता हूँ, ये मैं, मेरा माइनस थर्टी टू, ये तो एज इट इज रहेगा, ठीक है, माइनस थर्टी टू इसको मैंने लास्ट में लिख दिया। और यहाँ पर क्या है, ये twenty one b plus seven b, ये हमारा कितना हो जाएगा, नॉर्मल एडिशन करेंगे जैसे हम नॉर्मल अलजेब्रा में करते हैं, तो ट्वेंटी वन प्लस सेवन हमारा कितना हो गया, ट्वेंटी एट, तो twenty eight b minus twenty b, ठीक है, twenty eight b minus twenty b, okay, इसमें वेरिएबल पार्ट सेम ही है, तो ट्वेंटी एट माइनस ट्वेंटी कितना हो गया, एट, ओके, और जो लार्जर नंबर है उसके साथ पॉजिटिव साइन है, तो positive sign equals to eight b minus thirty two. Okay, so this is the answer of this question. Okay, so thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।